Hello viewers, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे gopal ji ki pagdi। तो मैं बताती हूँ उसके लिए आपको क्या क्या चाहिए। सबसे पहले तरह का फैब्रिक ले लीजिए आप। ये इस तरह का पतला वाला जो अस्तर आता है वो ले लीजिए। ये इस तरह नेट का कपड़ा, ये इस तरीके का पेपर लेना है आपको और ये इंच टेप। तो चलिए ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये पेपर ले लीजिए। देखिए ये पेपर नॉर्मल होना चाहिए, ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा मोटा। फिर हम इस पर एक ब्लॉक ड्रॉ करेंगे तो जिसकी लंबाई होगी तीन इंच और चौड़ाई होगी एक इंच। तो इस तरीके से मैं ये बना रही हूँ बॉक्स, आप भी ऐसे ही बना लीजिए। मैं आपको बता दूँ ये दो और तीन नंबर के गोपाल जी को बन जाएगी। तो इस तरीके से मैंने ये बॉक्स बना लिया है। अब मैं पूरी क्या लाइन ड्रॉ कर लूँगी। इस तरीके से आप एकदम परफेक्ट बनाइएगा कि चौड़ाई एक इंच और लंबाई तीन इंच। इस तरीके से मैंने ये ड्रॉ कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसे काट लेंगे। तो इस तरीके से मैंने इसे काट लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसे ऐसे फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने के बाद इस पर एक फ्री हैंड स्केच बनाएंगे। इसका कोई मेजरमेंट नहीं है, बस जैसे मैं ड्रॉ कर रही हूँ वैसे ही करिएगा। थोड़ा ऊपर नीचे हो जाएगा तो चल जाएगा, उसे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। इस तरीके से मैं इसे काट के अलग कर दूंगी और आगे जो है वो वी शेप आना चाहिए, तो उस पर थोड़ा सा आप फोकस करिए कि वो वी शेप आ जाए। अब मैं आपको ओपन करके बता देती हूँ। देखिए ओपन होने के बाद ये ऐसा है। अब हम इसे इस तरीके से ग्लू की हेल्प से चिपकाएंगे। तो ये मैं यहाँ पे ग्लू लगा दूंगी और ये इसे ऐसे चिपका दूंगी। आप चिपकाने के पहले जाइए अपने गोपाल जी का सर का साइज़ लीजिए और फिर वहाँ पेन से मार्क कर लीजिए, फिर इसे चिपकाइए तो इसका परफेक्ट साइज़ बनेगा। अब हम इसमें ये कपड़ा लगाएंगे। ये जो देखिए ये ऊपर हिस्सा रखेंगे, ये ऊपर वाला हिस्सा है और वो नीचे वाला हिस्सा, इस तरीके से ऐसे इसमें पूरे में हम ग्लू लगा लेंगे इस तरीके से। और अब हम इसमें कपड़ा डालेंगे। तो ये जो आप कपड़ा लगाएं ये ध्यान दीजिएगा, जो अस्तर आता है और जो सबसे पतला वाला अस्तर आता है वो वाला अस्तर लेना है, मोटा वाला अस्तर नहीं लेना है। और कोशिश करिए कि कपड़ा कॉटन का हो। तो इस तरीके से ये हमने डाल दिया और जो एक्स्ट्रा में हमारा बच गया था कपड़ा उसे हमने काट के अलग कर दिया। तो इस तरीके से कपड़ा डालने के बाद भी आप एक बार जाइए गोपाल जी के सर का साइज़ ले लीजिए कि उनके सर में ये फिट आ रही है कि नहीं। अगर फिट ना आए तो बदल के दूसरी बना लीजिए। देखिए हमारी बन के तैयार हो गई है। अब हमने जो फैब्रिक लिया था ये लेंगे। अब मैं आपको बता देती हूँ इसकी लंबाई चौड़ाई कितनी है। देखिए इसकी लंबाई है आठ इंच और कुछ चौड़ाई है तीन इंच इस तरीके से। अब हम क्या करेंगे, इस कपड़े को इस तरीके से ऐसे करके इसे प्लेट्स बना लेंगे। देखिए थोड़ा आप चाहे तो प्रेस करके भी उसे सेटल कर सकते हैं या हाथ से भी अच्छी तरह दबा सकते हैं। और फिर इस तरीके से बनने के बाद में हम क्या करेंगे, सुई धागे की हेल्प से इसे स्टिच कर लेंगे। आप चाहे तो मशीन भी चला सकते हैं। तो मैं आपसे बोल रही थी कि जब आप यानी पगड़ी के ऊपर जो हमने बेस बनाया इसके ऊपर कपड़ा लगाने के बाद भी एक बार गोपाल जी का साइज़ ले लीजिए। ये पगड़ी हमारी जनरली एक ही बार में फिट आ जाती है। तो इस तरीके से देखिए मैंने एक तरह से सिल लिया है और अब हम दूसरी तरफ से भी ऐसे खींच के प्लेट्स बना लेंगे।
इस तरीके से ऐसे, और फिर इसको सिल लेंगे। आप चाहें अगर ऐसे ना हो रहा हो तो एक बार आप यहाँ पे पिन लगा लीजिए और पिन लगाने के बाद भी सिल लीजिए तो भी काम हमारा आसान हो जाएगा। अगर आपका मेरा जो है सिल्क जैसा फैब्रिक है तो थोड़ा खिसक रहा था, अगर आपका कॉटन वाला फैब्रिक है तो वो खिसकेगा नहीं, जनरल हमारी प्लेटें जमी रहेंगी। बस इसमें दो दो टाके लगा लीजिए, ज़्यादा टाके लगाने की ज़रूरत नहीं है। इस तरीके से ये टाके लगा लिए मैंने। अब मैं इसे काट दूंगी। अब हमने जो बेस बनाया उसमें लेंगे और यहाँ से ऊपर जो वी है ना वहाँ पे हम ग्लू लगाएंगे पूरे में ऐसे ऊपर इस तरीके से ऐसे, और इसे जो हमारा हमने ये बेस बना कपड़ा जमा रखा है इस कपड़े को ऐसे ऊपर लगा देंगे इस तरीके से थोड़ा फैला के। आप ऐसा लगाइएगा कि जो हमारा बेस है उसका जो कपड़ा है वो दिखे ना, क्योंकि वो अभी ग्लू चिपक जाता है बाद में कपड़ा फैल नहीं पाएगा, इसलिए आप पहले ही कपड़े को थोड़ा फैलाते हुए लगाइएगा कि कहीं से हमारा बेस ना दिखे, क्योंकि वो दिखता है तो वो अच्छा नहीं लगता। इस तरीके से थोड़ा थोड़ा ग्लू लगा के आप इसे चिपका लीजिए। और इस तरीके से आप थोड़ा प्लेट्स बनाते हुए, प्लेट्स जमाते हुए धीरे धीरे करके आराम से, जो ग्लू है बहुत गर्म था वो मेरे हाथों पे लग रहा था तो इसलिए बनाने में थोड़ी सी दिक्कत आई, पर आप आराम से बनाइए कि ग्लू आपके हाथों में ना लगे। इस तरीके से ऐसे इसकी प्लेट्स पकड़ के प्लेट्स जमाते हुए इस तरीके से देखिए ये हमने इसे बना लिया इस तरीके से ऐसे। और जो कपड़ा है आप सारे को इकट्ठा कर लीजिएगा, अच्छे से सेटल करके फैला लीजिएगा। देखिए ये हमारा बेस बन के पूरी तरीके से तैयार हो गया। जो एक्स्ट्रा में कपड़ा था उसे मैंने काट के अलग कर दिया है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसको डेकोरेट करेंगे। तो इसके लिए मैंने ये अस्तर का कपड़ा लिया है। मैं आपको बता देती हूँ कि ये जो है इसकी लंबाई चौड़ाई क्या है। देखिए इसकी चौड़ाई है साढ़े तीन इंच और लंबाई है साढ़े पाँच इंच। तो इस तरीके से हम लेंगे। अब हम क्या करेंगे, इसकी छोटी छोटी सी प्लेट्स बना लेंगे इस तरीके से, जैसे मैं बना रही हूँ वैसे आप इसकी प्लेट्स बना लीजिए। और फिर इसको ऐसे बीच में से फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद नीचे से हम सिल लेंगे इस तरीके से। आप चाहे तो धागे से भी बांध सकते हैं और आप चाहे तो सिल भी सकते हैं। मैंने इसे सिला है क्योंकि जब हम इसे धागे से बांधते हैं तो नीचे वाला बेस है वो थोड़ा सा मोटा हो जाता है, तो चिपकाते टाइम वो थोड़ा सा दिखता है। तो मैंने इसमें दो टा-, टाँके लगा लिए, आप भी ऐसे ही टाँके लगा लीजिए। ज़्यादा सिलने की ज़रूरत नहीं है, बस एक दो टाँकों में ही अपनी जगह पूरी सेट हो जाती है।
ये हमारे बनके एकदम रेडी हो गया है। देखिए अब हम क्या करेंगे, इसे यहाँ पे चिपका दूंगी। इस यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग आपको जहाँ पे चिपकाना है वहाँ पे चिपका सकते हैं। अगर आपको ये समझ में नहीं आ रहा है कि आपको ये कहाँ लगाना है तो गोपाल जी के सर में ये बेस लगा दीजिए। उसके बाद ये हमने जो फ्लावर बनाया है इसको रख के देख लीजिए कि कहाँ अच्छा लग रहा है। फिर जहाँ आपको अच्छा लगे वहाँ पे इसे चिपका दीजिएगा, यानी पेन से मार्क वहाँ निशान लगा लीजिएगा, बाद में फ्लावर चिपका दीजिएगा। देखिए ये मैंने यहाँ चिपका दिया, ये काफ़ी ईजिली चिपक जाता है। अब मैं ये कुंदन लूँगी और इसको भी यहाँ पे लगा दूंगी इस तरीके से, ऐसे ही। देखिए इस तरीके से ऐसे। अब मैं क्या करूँगी, देखिए मैं इसको यहाँ थोड़ा सा डेकोरेट करूँगी इस तरीके से, यहाँ पे ऐसे इस तरीके से। तो मैं इसे ग्लू से नहीं चिपकाऊंगी, मैं इसे फेविकॉल से चिपकाऊंगी, क्योंकि ग्लू जो होता है वो जब ठंडा हो जाता है उसके बाद दिखता है, और फेविकॉल जब ठंडा हो जाता है तो सॉरी ठंडा नहीं होता, फेविकॉल जब हम सूखता है तो ट्रांसपेरेंट हो जाता है, फिर वो दिखता नहीं है। तो आप भी अगर ऐसा कुछ चीज़ें लगा रहे हैं तो प्रेफर करिए कि आप फेविकॉल से लगाएं। फेविकॉल को सूखने में थोड़ा सा टाइम लगता है, पर वो ठंड यानी उसके वो ट्रांसपेरेंट होता है तो हमारी पगड़ी का जो लुक है वो ख़राब नहीं होता है। इस तरीके से इसे मैं काट दूंगी एक्स्ट्रा में। ये देखिए ये इस तरीके से चिपक गया और ये फेविकॉल दिख रहा है ना, तो ये बाद में सब हट जाता है। मैं इस तरीके के मेरे पास कुंदन है, मैं उससे ये रेड कलर का जो फ्लावर बनाया है मैंने, मैं इसे डेकोरेट करूंगी। मैं इस फ्लावर को भी फेविकॉल से ही चिपकाऊंगी, क्योंकि मैंने आपको बताया ना कि जो हमारा ग्लू से चिपकाते हैं तो ये ट्रांसपेरेंट रहता है, ये नेट का कपड़ा है क्योंकि, तो इसका जो नीचे दाग आ जाते हैं और जो पगड़ी में दिखते हैं और लगाते टाइम हाथ भी बहुत जलता है। तो फेविकॉल में सूखने में टाइम लगता है, यानी सेट होने में से, पर इसके कोई दाग नहीं आते हैं और आसानी से लग जाता है। ये देखिए मैंने लगा लिया है। अब ये सब जगह फेविकॉल दिख रहा है, पर हम इसे कुछ टाइम के लिए रख देंगे तो सूख जाएगा, एकदम ट्रांसपेरेंट हो जाएगा और एकदम फिनिश बन जाएगा। तो देखिए दो एक घंटे में सूख गया है। देखिए कहीं से आपको कुछ नहीं दिखेगा, एकदम ट्रांसपेरेंट हो गया है और इसका लुक काफ़ी प्रिटी लग रहा है। अगर आपको मेरा ब्लॉग पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you for watching my channel.